साथियों, ट्रेन में middle berth वाले पैसेंजर को जितनी प्रॉब्लम होती है ना, उतना शायद ही किसी और बर्थ वाले यात्री को प्रॉब्लम होती हो, क्योंकि middle berth होती है दिन में डाउन और रात में हम उसको अप कर सकते हैं। लेकिन ऐसे में बहुत सारे लोगों को ना ये नियम नहीं पता होता, जिससे पैसेंजर्स को ये नहीं पता होता कि वो कहाँ बैठे हैं, या फिर जो अपर अपर बर्थ वाला पैसेंजर है वो दिन में कहाँ बैठेगा। अगर middle berth खुल जाएगी तो लोअर वाला तो लोअर पे बैठ जाएगा, लेकिन अपर बर्थ वाला कहाँ बैठेगा। आज मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि middle berth वाला नियम आखिर क्या है, क्योंकि अक्सर लोग इसके पीछे लड़ाई भी कर लेते हैं। आपने देखा होगा कि middle berth के नियम को लोग नहीं जानते हैं, दिन में भी खोल लेते हैं या फिर लोअर बर्थ वाले पैसेंजर को खोलने नहीं देते हैं, तो ऐसे में होती है बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि आखिर ये middle berth का रूल क्या है और आप इसको कैसे यूज़ कर सकते हैं। देखिए, अगर आपको middle berth मिली है, किसी पैसेंजर को middle berth मिली है, तो आपको सबसे पहले कंफ्यूज नहीं होना है। देखिए, middle berth का रूल जो है रेलवे का कि middle berth जो है, क्योंकि दिन में तो डाउन होती है, लोग क्योंकि लोअर बर्थ पे बैठते हैं, तो middle berth को आप, अगर आपके पास मतलब आपको middle berth मिली है तो middle berth को आप रात को 10 बजे से सुबह 6 बजे तक ही उसको लगा सकते हैं और उस पर सो सकते हैं। उसके बाद आपको वो डाउन करना होगा, रेलवे का रूल ये कहता है। तो सुबह छः बजे के बाद आपको वो डाउन करना है। लेकिन मान लीजिए अगर दिन के टाइम की ट्रेन है, तो अगर आप अदर पैसेंजर्स को कन्विंस कर लेते हैं तो आप उसको दिन में भी खोल सकते हैं, लेकिन ये सबकी सहमति पे होता है। लेकिन जो रेलवे का रूल है वो यही है कि आप रात को 10 बजे से सुबह 6 बजे तक ही इसको ओपन कर सकते हैं, उसके बाद आपको नीचे करना ही होगा। तो जो लोअर बर्थ वाले पैसेंजर्स हैं वो भी ध्यान दें कि आप आ, मतलब तभी बैठ सकते हैं उस पर जब ये ओपन नहीं होगा। तो middle berth का रूल यही कहता है कि रात को 10 बजे से सुबह 6 बजे तक आप इसे ओपन कर सकते हैं, इसके पीछे आपको लड़ना नहीं है बिल्कुल भी, यही रेलवे का रूल है। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताना, अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, चैनल सब्सक्राइब कर देना। धन्यवाद।